नमस्कार साथियों, मैं आप सबका आपके अपने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं जिसका नाम है नॉलेज बैंक। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कंप्यूटर ज्ञान परीक्षा से संबंधित, और हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, आपको पता है, और कंप्यूटर इस एग्ज़ाम में बहुत है अहम रोल प्ले करने वाला है। तो हम उसी अहम रोल को देखते हुए जो है यह वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें mcq's एग्ज़ाम्स से रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स के इसमें क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस यह पूरा वीडियो सौ क्वेश्चन का रहेगा, सौ क्वेश्चन मैं इसमें आपको करवाऊंगा, तो आप देख सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, एक बाइट में कितने करैक्टर होते हैं? इसमें चौंसठ। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा यूनिट स्टोरेज मापने के उपयोग में लाया जाता है? टीबी, ऑप्शन सी रहेगा। एप्पल में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है? Option C Mac operating system होता है। खालिस्तान वह डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ता है। गेटवे, कंप्यूटर में गेटवे होता है जो कि दो या दो से अधिक डिवाइसों को जोड़ता है। डब्ल्यू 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 खालिस्तान प्रोटोकॉल का उपयोग करता है, एच टी टी पी का उपयोग करता है। और ये मैं आपको बता देता हूँ, यह जो वीडियो आप देख रहे हैं यह S S C I B P S quiz के सोर्स से देख रहे हैं, वहाँ से मैंने इसको लिया है, S S C I B P S quiz source से। तो I S S C I B P S quiz का मैं धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इतना उपयोगी ये मटेरियल प्रोवाइड करवाया है। नेक्स्ट है, इन सभी स्टोरेज मीडिया में रीड और राइट की क्षमताएं हैं सिवाय। देखिए कह रहा है कि इन सभी स्टोरेज मीडिया में रीड और राइट की क्षमताएं हैं, मतलब चार ऑप्शन हैं तो इनमें तीन में रीड एंड राइट की क्षमताएं हैं और एक में नहीं है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन रहेगा सी डी रोम, ऑप्शन बी रहेगा। अगला है, इनमें से कौन सा लॉजिक गेट नहीं है? देखिए लॉजिक गेट आपको आपने पढ़ा होगा, logic gate and not nor ये गेट होते हैं, नेट इसमें गेट नहीं होता। ऑप्शन जो आपका ये लास्ट रहेगा, इसमें सी ऑप्शन शो कर रखा है, लेकिन ये डी है, डी है।
अगला, इनमें से कौन सा फ्लॉपी डिस्क का स्टोरेज नहीं है? फ्लॉपी डिस्क का स्टोरेज जो ऑप्शन सी है ये एक पॉइंट दो चार एम बी, एक पॉइंट दो चार एम बी यह नहीं रहेगा। इंटरनेट के लिए कौन से कंपोनेंट लैन में उपयोग किए जाते हैं? तो देखिए कॉक्स, एस टी पी और फाइबर सभी को यूज किया जाता है। All of the, all of the above हो जाएगा इसका आंसर। निम्न में से कौन सा फाइल एवं फोल्डर को एक्सेस करने का अधिकार देता है? तो देखिए एन टी एफ एस ऑप्शन जो लास्ट का है एन टी एफ एस, वो फाइल और फोल्डर को एक्सेस करने का अधिकार देता है। देखिए नेक्स्ट है माई एस क्यू एल है, माई एस क्यू एल है क्या है? एक आर डी बी एम एस है। माई एस क्यू एल एक R D B M S, R D B M S है। नेक्स्ट है जब डाटा एक साथ ग्रुप में प्रोसेस करता है तो वह कहलाता है बैच प्रोसेसिंग। जब डाटा पूरे ग्रुप में प्रोसेस करता है तो बैच प्रोसेसिंग कहलाता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी इमेज फाइल है? देखिए बी एम पी भी होती है, जे पी जी भी फाइल होती है और आई सी ओ भी होती है, तो ऑल ऑफ द अबोव आ जाएगा इसका ऑप्शन। भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? तो इसका जो विकास किया था वो सी डैक ने किया था, सी डैक। वेबसाइट का एड्रेस कहलाता है, वेबसाइट का एड्रेस यू आर एल कहलाता है। इंटरनेट का पूरा नाम इंटरनेशनल नेटवर्क, ऑप्शन रहेगा बी। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक हैं, तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट जो है 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके स्थापक थे पॉल एलन और आई बिल गेट्स। इंटरनेट में पीओपी, पीओपी क्या है? तो इंटरनेट में पीओपी पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल है, ऑप्शन बी रहेगा। इंटरनेट से कंप्यूटर पर किसी फाइल को सेव करने को क्या कहते हैं? देखिए इंटरनेट से किसी फाइल को सेव करने के लिए अपने कंप्यूटर में तो उससे कहते हैं डाउनलोडिंग, और अपलोडिंग कहते हैं इंटरनेट पर डालने के लिए। माउस इज कॉल्ड, माउस को और किस नाम से पुकारते हैं? तो माउस को पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से पुकारा जाता है। H G A, H G A card कितनी मेमोरी का होता है? एच जी ए कार्ड जो चौंसठ के बी का होता है, सिक्सटी फोर के बी।
कुकीज़ कहाँ स्टोर होते हैं? कुकीज़ ऑन क्लाइंट में स्टोर होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा किसी यूआरएल का मैंडेटरी कंपोनेंट है नहीं है? देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी यूआरएल का मैंडेटरी कंपोनेंट नहीं है? यह नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं है, सभी क्या हैं, मैंडेटरी कंपोनेंट्स के हैं, यूआरएल है। नेक्स्ट है, माइक्रो प्रोसेसरों के लिए दो प्रिंसिपल आर्किटेक्चर हैं। माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर के लिए दो प्रिंसिपल आर्किटेक्चर हैं, एक डेक और एक आईबीएम, डीईसी और आईबीएम। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है, तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? देखिए सीपीयू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस, मौजूदा या काल्पनिक प्रणालियों के रिकॉर्डिंग एवं विश्लेषण हेतु एक कंप्यूटर सहायक विधि है। तो डाटा फ्लो जो है वो कंप्यूटर सहायक विधि है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर भाषा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयोग की जाती है? तो जो कंप्यूटर की भाषा है उसको इंटेलिजेंस कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयोग किया जाता है, तो उसको किया जाता है प्रोलॉग। प्रोलॉग भाषा को, कंप्यूटर की भाषा को कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, एन एक ऑप्टिकल डिवाइस जो पेपर पर पेंसिल से लिखे को टेक्स्ट को रीड करता है। एक ऑप्टिकल डिवाइस है जो पेपर पर पेंसिल से लिखे टेक्स्ट को रीड करता है, तो वह है ओ एम आर। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वर लैंग्वेज के रूप में नहीं है? तो जावा एप्लेट्स लैंग्वेज के रूप में नहीं है। एम एस डोस किसके द्वारा बनाया गया? M S DOS I B M के द्वारा बनाया गया। प्रोसेस है, प्रोसेस जो है वो क्या है? प्रोसेस है हाई लेवल लैंग्वेज में बना प्रोग्राम जो डिस्क में हो, हाई लेवल लैंग्वेज में बना प्रोग्राम जो डिस्क में हो। नेक्स्ट है, डाटा लिंक पर सिंगल पैकेट को जाना जाता है फ्रेम। डाटा लिंक पर जो सिंगल पैकेट होता है उसको फ्रेम से जाना जाता है, ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, इसके बिना कंप्यूटर कुछ भी नहीं कर सकता। देखिए इस किसके बिना, प्रोग्राम के बिना कंप्यूटर कुछ नहीं कर सकता, ऑप्शन डी। एक इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक गेट जिसके सभी इनपुट एक होने पर आउटपुट जीरो हो। एक इलेक्ट्रॉनिक गेट है, ठीक है, जिसके इनपुट, जिसके सभी इनपुट एक होने पर आउटपुट जीरो हो जाता है, वह गेट है NAND gate, NAND gate, N A N D.
कौन सी चीज़ स्क्रीन से संबंधित है? देखिए कौन सी चीज़ स्क्रीन से संबंधित है? ट्वेन, टी ऑप्शन बी है, T W A I N, twain. Next है छत्तीस, कौन सा सेल जो अति शीघ्र एवं व्यापक रूप से में प्रयोग में आता है? Bourne cell, option C. Next है लिनक्स का आविष्कार किसने किया? लिनक्स का आविष्कार जो है लिनक्स नाम के ही व्यक्ति थे जो है लिनक्स का आविष्कार Linus Torvalds, Linus Torvalds, option D. Next O O S I O S I network architecture के में रूटिंग कार्य किस लेयर द्वारा किया जाता है? तो यह नेटवर्क लेयर द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है ओ एस एस का पूरा नाम क्या है? ओ एस एस का पूरा नाम है open source software, open source software. Next है निम्नलिखित में से कौन से टूल का प्रयोग हार्ड डिस्क के पार्टीशन में किया जाता है? जो है किस टूल का प्रयोग हार्ड डिस्क के पार्टीशन में किया जाता है? एफ डिस्क का, एफ डिस्क का। नेक्स्ट है वीजीए में कितने पिन होते हैं? वीजीए में पंद्रह पिन होते हैं। आरटीएस का पूरा नाम, आरटीएस का पूरा नाम रेडी टू स्टार्ट होता है, ready to start option A. Desktop पर जहां टाइम दिखता है वह कहलाता है, वह क्या कहलाता है? जहां पर समय दिखता है, स्क्रीन के ऊपर समय दिखता है वह कहलाता है सिस्टम ट्रे। वह क्या कहलाता है? System tray. नेक्स्ट है पेंट में बनाई गई फाइल को एक्सटेंशन होगा, पेंट में बनाई गई फाइल का एक्सटेंशन होगा पीएनजी फाइल में। देखिए पीएनजी फाइल में होगा, जो पेंट में फाइल बनेगी कंप्यूटर में वो पीएनजी होगा। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन मोड जो टू वे ट्रैफिक सपोर्ट करता है, करना है परंतु एक समय पर एक ही दिशा में ट्रांसमिट करता है, हाफ डुप्लेक्स। क्या होता है? Half duplex. Serial communication link में डाटा को भेजने के लिए कम से कम तीन बार तीन तार की आवश्यकता होती है। कम से कम सॉरी सीरियल कम्युनिकेशन लिंक्स में डाटा भेजने के लिए कम से कम कितने तार की आवश्यकता होती है? तो दो तार की आवश्यकता होती है। सीरियल कम्युनिकेशन में लिंक को भेजने के लिए दो तार की आवश्यकता होती है। कंप्यूटर में निम्न में से कौन सी मेमोरी है, कौन सा जो है मेमोरी है? तो यहाँ आपको पता है कंप्यूटर में रैम ऑप्शन ए है। मोडेम, मोडेम का पूरा नाम बताओ, M O D E M, modem का पूरा नाम। मोडेम बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है।
तो modulator, demodulator, modulator, demodulator option A होता है मोडेम का पूरा नाम। प्रत्येक डाटा फाइल का एक खाली स्थान होता है जो फाइल में डाटा स्टोर होने का मार्ग दर्शाता है, फाइल स्ट्रक्चर। नेक्स्ट है लॉजिकल डाटा स्ट्रक्चर जिसमें वन टू मैनी रिलेशनशिप होते हैं। Tree, one to many relationship होते हैं वो ट्री में होते हैं, डाटा स्ट्रक्चर होता है ये। कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए कौन से की का उपयोग किया जाता है? तो alt plus F four, alt plus F four का उपयोग किया जाता है कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए। आपको आपके कंप्यूटर में वायरस होने की आशंका हो तो वायरस के द्वारा क्या प्रभावित नहीं होगा? देखिए वायरस के द्वारा C MOS, C MOS, C M O S, C MOS नहीं प्रभावित नहीं होगा। नेक्स्ट है डोस में किस की के माध्यम से config dot S Y S एवं ऑटो एक्सिक डॉट बैट में जाते हैं एफ वन से। प्रोग्राम, नेक्स्ट है प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के लिए सही कमांड पंक्ति चुनिए। तो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के लिए जो कमांड पंक्ति है वो है कॉम ई एक्स सी और बैट, ऑप्शन सी। युक्ति जो प्रोसीड्यूरल भाषा से मशीन भाषा में बदलता है, युक्ति जो प्रोसीड्यूरल भाषा से मशीन भाषा में बदलता है, कंपाइलर, कंपाइलर। कौन सा केबल डाटा को तेज गति से ट्रांसफर करता है? Optical fibre. कौन सा डिवाइस मल्टीकास्ट एवं यूनिकास्ट पैकेट में अंतर को बताता है? Multicast router, multicast router. Input output function, prototypes और मैकोस और मैक्रोस को किस हेडर फाइल में दर्शाया जाता है? Studio S T D I O H, S T D I O dot H file में दर्शाया जाता है। डेसिमल नंबर इकसठ टेन इक्विवेलेंट बराबर बाइनरी नंबर है, यह है ऑप्शन सी ग्यारह ग्यारह जीरो एक और two. C T R L control shift and alt को कुंजियाँ कहते हैं। जो कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट हैं उनको कौन सी कुंजियाँ कहा जाता है? उनको एडजस्टमेंट, ऑप्शन डी।
इनमें से क्या स्पैम है? स्पैम क्या है? तो स्पैम जो है अनसोलिसिटेड अनसोलिसिटेड ईमेल होती हैं, वह ईमेल जिनको, जिनके द्वारा भेजी जाती हैं, जिनको आप जानते नहीं हैं, उनके द्वारा जो मेल भेजी जाती है उन्हें स्पैम बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राइमरी नंबर नहीं है? तो 91 प्राइमरी नंबर नहीं है। नेक्स्ट है, स्विच स्टेटमेंट में ब्रेक स्टेटमेंट का प्रयोग होता है। स्विच स्टेटमेंट में ब्रेक स्टेटमेंट का प्रयोग होता है, वह होता है ऑप्टिकल में, सॉरी ऑप्शनल में। वह होता है ब्रेक जो स्टेटमेंट का प्रयोग होता है वह होता है ऑप्शनल में। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा नेटवर्क का प्रकार नहीं है? इनमें से कौन सा नेटवर्क का प्रकार नहीं है? तो नेटवर्क का प्रकार देखिए सभी हैं, तीनों हैं, LAN local area network, WAN wide area network, MAN metropolitan area network, ठीक है, और पैन जो है ए वह नहीं है। नेक्स्ट है, खालिस्तान वेरिएबल जो किसी स्टेटमेंट ब्लॉक के बाहर घोषित किया जाता है वह है ग्लोबल। प्रोग्राम काउंटर है, प्रोग्राम काउंटर है, देखिए जो ऑप्शन सी है नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होने वाले हैं के एड्रेस को कंटेन करना, नेक्स्ट कंस्ट्रक्शन, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होने वाले हैं के एड्रेस को कंटेंट कंटेन करना। नेक्स्ट है, कोई डाटा या इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर के मेमोरी में प्रवेश कर रहता है, स्टोरेज में कहाँ रहता है? स्टोरेज में। कोई भी डाटा या इंस्ट्रक्शन हो कंप्यूटर के मेमोरी में कहाँ? स्टोरेज में प्रवेश करके रहता है। इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? स्कैनर। नेक्स्ट है, पर्सनल कंप्यूटर आपस में जुड़कर बनाता है नेटवर्क। पर्सनल कंप्यूटर आपस में जुड़ करके नेटवर्क बनाता है। आप वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। आप आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूं, आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट है, एक मौजूदा डॉक्यूमेंट्स को बदलना कहा जाता है। तो जो मौजूदा जो डॉक्यूमेंट्स होता है उसको जब हम बदलते हैं तो क्या करते हैं? एडिटिंग करते हैं, ठीक है, एडिटिंग, ऑप्शन बी। अब नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा कीवर्ड एक्सेप्शन हैंडलिंग का भाग नहीं है? थ्रोन, थ्रोन का हैंडलिंग का भाग नहीं है, थ्रोन, ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मेमोरी को रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है? डी रैम को, ऑप्शन बी डी रैम।
नेक्स्ट है, पाँचवें जनरेशन के कंप्यूटर को जाना जाता है। पाँचवें जनरेशन जो फिफ्थ जनरेशन है उसको नॉलेज, ऑप्शन ए है knowledge information processing system, knowledge information processing system. High level language की सीमा है lower efficiency. High level language की एफिशिएंसी है लोअर एफिशिएंसी। ISDN, ISDN का पूरा नाम है integrated service digital network. I D I S D N integrated service digital network. Next है, फाइल डिलीट करने के लिए शॉर्टकट का, की का उपयोग किया जाता है, तो वह है shift plus delete, shift plus delete. निम्नलिखित में से कौन सा मेल मर्जर हेल्पर से जीरो तीन स्टेप्स में नहीं है? तो set the mailing list parameters, set the mailing list parameters, option C. Documents में लागू किए गए बैकग्राउंड इफेक्ट नहीं दिखाई देता, तो वह प्रिंट प्रीव्यू में, डॉक्यूमेंट्स में किए गए बैकग्राउंड इफेक्ट नहीं दिखाई देगा प्रिंट प्रीव्यू में। जो प्रिंट प्रीव्यू होगा उसमें आपको डॉक्यूमेंट्स का बैकग्राउंड नहीं दिखाई देगा इफेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोसेस स्टेट नहीं है? तो फिनिश्ड। नेक्स्ट है, यूनिक्स में कौन सा सिस्टम कॉल नया प्रोसेस तैयार करता है? तो फोर्क जो होता है वह नया प्रोसेस तैयार करता है। निम्नलिखित नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा file format file format Windows seven को सपोर्ट करता है? N T F S, N T F S option B. Link क्या है? लिंक क्या है? एन एनालाइजिंग टूल है। लिंक क्या है? ऑप्शन डी है एन एनालाइजिंग टूल। नेक्स्ट है, मूवी में उपयोग होने वाली पहली कंप्यूटर ग्राफिक्स। तो मूवी में पहली कंप्यूटर ग्राफिक्स जो हुई थी वो हुई थी ट्रॉन। क्या हुई थी? ट्रॉन। नेक्स्ट है, डेसी व्हील, डेसी व्हील प्रिंटर एक प्रकार का खालिस्तान प्रिंटर है। डेसी व्हील जो प्रिंटर है वह इम्पैक्ट प्रिंटर है, impact printer, option B. Linux एक खालिस्तान ऑपरेटिंग सिस्टम है। Linux open source, open source जो ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्न में, निम्नलिखित में से कौन सा डाटाबेस एप्लीकेशन नहीं है? डाटाबेस एप्लीकेशन जो है फ्लैश नहीं है, फ्लैश। नेक्स्ट है, यूट्यूब एक है। यूट्यूब जो है वीडियो शेयरिंग साइट है, यूट्यूब एक वीडियो शेयरिंग साइट है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क नहीं है? निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क नहीं है? Zip disc, optical disc, zip disc optical disc नहीं है। एक्सेस टाइम है, access time seek time plus latency time, access time बोलते हैं seek time plus latency time, option A. Next है स्टैक को जाना जाता है, स्टैक को जाना जाता है, स्टैक जो है last in first out, last in first out. BCD, BCD का पूरा नाम है, बीसीडी का पूरा नाम है binary coded decimal, binary coded decimal. Next है यदि स्टैक की साइज पाँच हो तो टॉप की वैल्यू क्या होगी? यदि स्टैक की साइज पाँच हो तो टॉप की वैल्यू चार होगी, चार, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है जो है ग्यारह डबल जीरो एक डबल जीरो वन और टू, बाइनरी नंबर को डेसिमल में बदलें तो डेसिमल में इसका होगा ऑप्शन ए दो सौ एक। प्राइमरी स्टोरेज सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में, जो प्राइमरी स्टोरेज होती है सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में क्या होता है, फास्ट एंड एक्सपेंसिव होती है। सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में primary storage fast and expensive होती है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है one nibble is equal to, एक निबल बराबर होता है जो है चार बिट के, ऑप्शन ए चार बिट। नेक्स्ट है रिलायबल, रिलायबल कम्युनिकेशंस उपलब्ध कराता करता है, रिलायबल कम्युनिकेशंस उपलब्ध करता है टीसीपी, टीसीपी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इस यह जो है बोडा, बोडा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है और बाकी सभी एंड्रॉयड ओएस और विंडोज़ ओएस सभी हैं, बोडा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा वीडियो फाइल फॉर्मेट है? तो वीडियो फाइल फॉर्मेट जो है ये है क्यूटी, क्यूटी। नेक्स्ट है लेजर प्रिंटर होता है पेज प्रिंटर। नेक्स्ट है एम एस वर्ड में कितने प्रकार के अलाइनमेंट होते हैं? चार। एम एस वर्ड में चार प्रकार के अलाइनमेंट होते हैं। तो यह आपके हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं साथियों। तो आप इन हंड्रेड क्वेश्चंस को नोट डाउन कर सकते हैं, इनको आप देख सकते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से देख लीजिए, आपका इनमें से आ सकता है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो thank you साथियों, आपने वीडियो यहाँ तक देखा, धन्यवाद।